बच्चों अभी हमने बुक में से देखो अंग अनुस्वार समझा है ये पेज नमबर हमारा 72 आप चलो कॉपी में इसके कुछ शब्द लिखेंगे तो हमने डेटा ली 23-08-2021 अंग अनुस्वार ठीके तो हम पहली लाइन छोड़ देते हैं दूसरी लाइन से शब्द लिखें तो पहले छोटे छोटे शब्द लिखें जैसे यह देखो अंग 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 रंग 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 जंग माने राई बंद बंद अब है दंड दंड माने रजा दिखाई दे रहा है अब है हंस हंस एक पक्षी है सफेद रंग का होता है शंख शंख अब है संख के बाद संख लिख लेते हैं संग यह देखिए दो अक्षर के शब्द ही कितने सारे हो गए चलो अब और लिखते हैं पंखा ख में आकड़न्डा लग दिया पंखा चंदा चांद लिखेंगे बच्चों तो चंद्रविंदी आएगी चंदा लिखेंगे तो अंग अनुस्वार आएगा और चांद में अनुनासिक आएगा अभी हम आगे अनुनासिक भी सीखेंगे अभी हम सीख रहे हैं अनुस्वार चंदा कंगा जिससे हम बाल बनाते हैं कौं कंगा ठीके गंदा डंडा यहां नीचे बिंदी नहीं आएगी अंडा अंडा जन्डा जर अंडा जन्डा अब एक और लिख लेते हैं हम अब एक और क्या लिखेंगे हम पंखा भी लिख लिया हमने एक और लिख लेते हैं गंगा गंगा एक नदी है अब हम तीन अक्षर वाले लिखते हैं चलों तीन अक्षर के जैसे जंगल इसी तरह से मंगाल बंदर अंदर जिस अक्षर पर अंग सुनाई दे रहा है बिंदी आप वहीं लगाएंगे कहीं और नहीं ठीक है इसका विशेज ध्यान रखें बच्चों अंपर सुनाई देरी अंदर बंबपर सुनाई देरी बपर लगाएंगे इस तरह से मंग देखो मां मपर सुनाई देरी मंजन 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 तेस्ट अब है इंजन इवन आया मंदी लगाई इंजन इंजन चंचल एक और बचाया बारा शंकर लिख लेते हैं चलो शंकर शब्द तो बहुत है वच्चो पर हम सारे तो नहीं लिख सकते इंके माध्यम से हम ये सीख लेते हैं कि मात्रा कहां लगेगी ठीक है तो ये शब्द आपको इसी तरह से लिखना है उचारित करते हुई इनका उचारन करेंगे आप फिर लिखेंगे उचारन करेंगे फिर लिखेंगे इस तरह से तो आपकी एक साथ दो काम हो जाएंगे एक तो आपका कॉपी वर्क भी हो जाएगा और आपको अंग की शब्द पढ़ते भी आएंगे और लिखते भी आ जाएंगे ठीक है ठीक है झाल झाल